उन्होंने मालूम है कि इसके पीछे कितनी मैनत थी, कितनी कोशिशे थी और उन कोशिशों के भल पर आज करोड़ों लोगों के समूचे हिंदुस्तान का सपना ये सब पूरा कर पाए है ये जो एक तस्वीर होती है, ये जो एक शण होता है, जब उस टोफी को आप अपने हाथों में थामते हैं, उसका मुकाबला ही नहीं हो सकता जब आप राहूल द्रविड को इस टोफी को हाथ में लिए देखते हैं तो देखिए कि जिस खिलाडी को, जिस कोच को ये कहा गया कि हमेशा भावनाओं पर काबू रहता है Mr. Dependable, the wall राहूल द्रविड लेकिन आज वो भी अपनी भावनाओं के सामने दीवार खड़ी नहीं कर पा रहे हैं राहूल द्रविड का आखरी दिन एक कोच के तौर पर टीम इंडिया के साथ और टीम इंडिया ने वर्ड चेंपियन बन के दिखा दिया आज के दिरिश भुलने लाइक नहीं है ये देखिए हमारे टीम इंडिया टीट्वेंटी वर्ल्ड कॉप्स जिक्त के आई है काफी सालों के बाद इतना हर्षित इतना आनन्दित हम देख रहे हैं ऐसा छड कभी नहीं आएगा इस छड को हमेशा के लिए अपने पलकों में बंद करना चाहते हैं ये मेरे टीम इंडिया है मेरे खिलाडी कैसे खुश हो रहे हमारा हीरो कैसा खुश हो रहा है ये हमारे ट्रॉफी है आहाँ ट्रॉफी को देखिए आखरी बॉल पे आखरी ओभर पे पांडिया ने जो कावरनामा करके लाया जैसे शेर के मुझ में हाट डालके उसके जबड़े फाड़के और ट्रॉफी को लेके आया जैसे उसके जबड़े फाड़के उसके अतड़ी में हाथ डालके और अपना ट्रॉफिक खीच के निकालके लेके आए है हमारा इंडियन हीरो ये देखे कितना खुबसूरत कितना मनुहारी ये दृष्ष है जो बोल नहीं सकते